आपके पीसी या laptop me कोई भी software install nahi ho raha hai तो क्या करें, कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करें। मतलब कि आप कहीं से किसी भी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड तो कर लेते हो, लेकिन जब आप इंस्टॉल कर रहे होते हैं यानी रन कर रहे होते हैं तो वहाँ पे कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाता है, या थोड़ा इंस्टॉल हुआ फिर कैंसिल हो गया, तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाता है और कोई भी सॉफ्टवेयर आपके सिस्टम में install nahi ho raha hai, ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपको दो स्टेप बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो, आप ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ ये प्रॉब्लम क्यों आता है, फिर मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे सॉल्व करना है। देखो भाई, सबसे ये प्रॉब्लम ज़्यादातर उन, उन्हीं laptop या computer में देखने को मिलता है जिनका कॉन्फ़िगरेशन काफ़ी लो होता है, मतलब सिस्टम लो है, उसमें काफ़ी ज़्यादा software install कर दिए, वायरस आ गए, देन वो स्लो हो जाता है और ऐसी प्रॉब्लम आ जाता है। ज़्यादातर यही केस होता है इसके पीछे का, ठीक है। तो चलिए भाई, ये प्रॉब्लम है तो फिर इसको सॉल्व कैसे करें, ये चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहला स्टेप,
देखो गाइज, इसके लिए हमें एक सेटिंग करना है, यानी एक सेटिंग चेक करना है। इसके लिए दोस्तों नीचे आपको एक विंडोज़ का ऑप्शन मिल जाएगा, ये आप देख सकते हो। तो आप यहाँ पे विंडो वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, फिर दोस्तों यहाँ पे साइड में आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, ये आप देख सकते हो कोने पे। आप यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन ना मिले तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो सेटिंग, तो सीधा मिल जाएगा। तो जैसे आप सेटिंग्स पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको ढेरों ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको सिंपल साइड में चले आना है, यहाँ पे आपको एक ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव नंबर पे ये है ऐप्स का ऑप्शन, आप ऐप्स पे क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करोगे फिर कई ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि installed app, advanced app settings and default apps, ऐसा कुछ कई ऑप्शन है। सिंपल आपको सेकंड नंबर पे एडवांस्ड ऐप सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर टाइप करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे choose where to get apps में यहाँ पे आपके में एनीवेयर छोड़ के यहाँ पे आपके में द माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ओनली ये लगा होगा, या फिर ये इन तीनों में से कोई लगा होगा। ओके, इसलिए दोस्तों एक्सटर्नल कोई सॉफ्टवेयर आपके सिस्टम में install nahi होता है, ठीक है। तो अगर इन तीनों में से कोई लगा है तो उसको हटा के यहाँ पे आप एनीवेयर को सेलेक्ट करो इस तरीके से। देन अब आप जो है आ, कोई भी सॉफ्टवेयर जो इंस्टॉल कर रहे हो, अब आप इंस्टॉल करो तो वो इंस्टॉल होने लगेगा।
लेकिन गाइज अगर आप ये करते हो और फिर भी यहाँ पे software install nahi होता है तो चलिए मैं आपको दूसरा स्टेप बताता हूँ। दूसरे स्टेप में क्या करना है, देखो भाई दूसरे स्टेप में कोई सेटिंग नहीं है। अब आपको सीधा अपने laptop या computer जो भी यूज़ करते हो उसको आपको रीसेट करना होगा, या फिर उसमें आपको दूसरा विंडो चढ़ाना होगा। जैसा भी आपका बनता है वैसा करना पड़ेगा। क्योंकि भाई ये सेटिंग मैंने आपको बता दिया, इससे नहीं होता है, मतलब वो जो सिस्टम है आपका वो काफ़ी हद तक जा चुका है, उसको दोबारा आपको नया करना पड़ेगा। इसके लिए अपना सिस्टम जो है उसको रीसेट करो या फिर अपने laptop pc में दूसरा विंडो चढ़ा दो, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट वर्किंग है ये, ठीक है। तो देखो गाइज, हमने यहाँ पे आपको दो स्टेप बता दिया हूँ। इन दोनों स्टेप में से किसी एक स्टेप से हंड्रेड वन परसेंट ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट काम करता है। मैंने इस तरीके से इन प्रॉब्लम को सॉल्व किया हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपके laptop pc में, computer में, अ, software install nahi ho raha hai, कोई भी software install नहीं होता है, तो आप इस प्रॉब्लम को इस तरीके से काफ़ी ईजी वे से सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।